नमस्कार आप देख रहे हैं पुर्वया ब्रेकिंग और मैं हूँ रश्मी बुलिटन की शुरुवात करते हैं इस वक्त की एक बहदी बड़ी ख़बर के साथ RJD के नए प्रदेश अध्यक्षर रामचंद्र पूर्वे हो सकते हैं सूत्रो की माने तो रामचंद्र पूर्वे को तीसरी बार प्रदेश में पार्टी की कमान सभाल लेके जिम्मेदारी मिल सकती है यहां बता दे आपको कि दो चनवरी दोसा सोला को RJD के प्रदेश अध्यक्ष का चनाव होना है तो बड़ी खबर मिल रही है इस वक्त सूत्रो के हवाल इस जो खबर मिल रही है उसके मुताबिक RJD के नए प्रदेश अध्यक्ष रामचंद्र पूर्वे एक पार फिर से हो सकते हैं तो इस मस्ते पर जादा जानकारी के साथ जुड़ गया है हमारे समवादाता अमिर ज्या अमिर जो खबर मिल रही है सूत्रो के मुताबिक RJD के नए प्रदेश अध्यक्ष रामचंद्र पूर्वे एक पार तीसरी बार बन सकते हैं क्या जानकारी आपके पास जिनिश्य रूप से रसमें देखिए जो सुत बता रहे हैं उसके हिसाब से तीसरी बार रामचंद्र पूर्वे को पार्टी अध्यक्ष की कमान मिल सकती है दो जर्मचंद्र पूर्वे का नाम सबसे आगे चल रहा है इसकी कई वजाएं है रामचंद्र पूर्वे का नाम आगे चलने की हलाकि कई नाम सामने आए हैं और अभी लालू परसाद्य आदर के पास ऑप्शन खुले हुए हैं इलियास हुसेन का भी नाम काफी चर्चा में है लेकिन और कई पार्टी के निताओं ने मिशा भार्ती को भी अध्यक्ष मनाने के रूप में आगरा किया है राष्टी अध्यक्ष लालू परसाद्य आदर से लेकिन इसका खंडन खुद रावरी देवी ने किया और उसके बाद खुद मिशा भार्ती ने भी जी पुरवया को एक्समेंस कर का था कि परद्य अध्यक्ष में नहीं बन रही हूँ और मैं पार्टी में पिलाल कोई पत्तमालने को तयार नहीं हूँ तो ऐसी इससी में जो कई नाम आगे हैं तो रामचंद्र पुरवय को इसलिए कमान मिल सकती है क्यों लालो यादब देख रहे हैं कि पार्टी ने चुनाब में अच्छा परदशन किया है उसमें एक अहम भूमिका रामचंद्र पुरवय की भी है और ऐसे में कई अगर दू अगर रामचंद्र पुर्वय के अलावे किसी नाम की बात करें तो वो कौन-कौन से नाम है जो इस पद के लिए हो सकते हैं ल्यास पुर्वय के नाम कापी चर्चाओ है इसे इस प्रदून नाम की विए हो नेताओर राखने क्यों लिए कंदर रामचंद्र पुर्वय के नाम पर किसी को नाराज़्युन नहीं होग ciao नोगई THIS कि एत्राज नहीं होगा क्योंकि कई दिनों से पार्टी अजर्ट की कमांद समाल रहे हैं काफी बुजूर्ग हैं काफी एक्स्पिजियंस हैं तो ऐसे में रामशंद पुर्वे को अगर मनाया जाता है पार्टी पदेश से कमांद दी जाती है तो किसी को नाराज यह नहीं कि दिनों से आपने देखा होगा कि 10 दिन पहले मिसा भारती का नाम अचानक तरही चैनल रखवारों पार्टी को यह हैं दοैंस कि नहीं मैं अभी पार्टी अध्यक्ष नहीं बनने जा रही हूं को लेकर मीशा भार्ती ने सिरे से खालिज किया है इस बात को कि वो इस रेस में कहीं से नहीं है और फिलहाल जो खबरे मिल रहे हैं उसके मुताबिक लगाता तीसनी बार रामचंदर पूर्वे इस पद को है नहीं प्रदेश अध्यक्ष पार्टी के अगर इस बार फिर से वो बनते तो लगाता तीसे बार वो पार्टी की कमान सभाल ले जा रहे हैं दो बार परदेश अध्यक्ष रह चुके रामचंदर पूर्वे तीसरी बार भी परदेश से दक्ष होंगे आरजेडी के जी मीडिया के सुत्र बता रहे हैं पुर्वे जी तीसरी बार परते से धक्ष बनने की पूरी संभावना है आपकी हमारे सुत्र बता रहे हैं कि आपके नाम पर पार्टी के अंदर मुहर लग गई आपका क्या करना है अभी जो संग्टनात्मक चुनाम में जो भी दायुत जहेंवारी मुझे दी जाएगी उसी निष्ठा के साथ इमांदारी के साथ अपने नेतालालू प्रसाद यादव के नितृत में निभाने का काम में करूंगा आगे क्या होगा इसकी जानकारी मुझे नहीं है चुनावी पर क्रिया है पुर्वे जी सबको इसका पालन करना है आप खुद परदेश अधक्ष हैं और इसका पालन कर रहे हैं लेकिन एक सवाल का जबा बस मुझे दे दीजिए एक जनवरी 2016 को रामचंदर पुर्वे परदेश अधक्ष के रुप में नामंकन करने जा रह यही हमारी राजनीतिक जीवन का मर्यादा रहा है चले रामचंदर पुर्वे खुद कर कुछ नहीं बोल रहे हैं लेकिन जो अनसासन वो दिखला रहे हैं बातचीत में साइध वही वज़ा है कि तीसरी बार लालू परसाद यादम ने मन मना लिया है कि रामचंदर पुर्वे परदेश अधक्ष के रूप में आरजेडी को आगे बरहेंगे कि आमरा प्रसान इस सांथ के साथ अमीज्या जी मीडिया पटना से बड़ा सवाल ये है कि ये काला हिरन वन बिभा की देख रेक में था तो इतनी बड़ी लापरवाही कैसे हुई पूछा कि आपके रख्षा में रख्षा के रख्षा के रिए लगा रखा था और रात में आपको बता पाऊंगा लेकिर कहीं ना कहीं जिक वन बालको को मैं लगा रखा तो उनकी लापरवाही है और मुझे ऐसा लग रहा है कि चोरों ने इसके रख्षा की है जी तो जो अधिकारी है वो खुद मान रहे हैं कि वन पालको की ये लापरवाही है पंकर जाने जाएंगे आपसे कि जो ग्रामिनों ने इसका शिकार किया है काल हिरन का शिकार किया है क्या ग्रामिनों की तरफ पंगर जयानि की ग्रामिनों को कहना है कि उन्होंने खुद काले हिरन को पकर के वन विभा को सौपा और वन विभा की तरफ से कहा जा रहा है कि ये ग्रामिनों ने शिकार किया है तो असमंजस की स्थिती बन गई है जी जी बिलकुल तो इस मसले पर क्या कहना है आपका पंकच आप करीब से देख रहा है इस पूरे मसले को और आप मौके पर मौझूद है जी मैं बता दू काला हीरन या फी हीरन का मास हीरन अक्तरा यहां अक्तरा यहां पर बालमिकी नेगर जंगल से भी हीरन यहां पर आजाय करते हैं लेकिन मैं बता दू बालमिकी नेगर जंगल आते हैं वो काला रंका हीरन नहीं होता है यह जा काला रंका हीरन नेपाल से आया है यह अर फीलाल इन तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिये आपका, कि शिकार ग्रामिनों ने किया है चले बढ़ते आगे इस वक्त राजधानी पटना से एक बड़ी ख़वर मिल रहे हैं जहाराम स्वरूप नाम के एक शक्स का शब रामद हुआ है फुलिस ने तीन लोगों को इस मामले में गिरफतार भी किया है जिसे लगातार पूच्टार इस मसले पर जाद रजाइन काई के साथ जोड़ गे हमां संवाद दाथा अमित कुमार अमित क्या है फूरा मामला एक शक्स का शब रामद किया गया और पोलिस ने इस मामले में तीन लोगों को हिरासत में पूच्टा जारी है क्या फुलासा हुआ है देखिए अभी खुला पुलिस ने गिर्फतार किया है रामसुरूप का जो डेड़ बाड़ी है वो आजाले सुबर पतना के अंटागाट के पास से बरामत किया था तुलिस ने असानिया लोगों ने जनकारी दी थी कि रामसुरूप जो है उनसकी हत्या कर दी गई है बीतिरा और शब को गंगा में कोसिस की गई जिसका पुलिस मौके पहुंची सब को कब्जे में लिया और उसके बाड जो आसपास के लोग थे उनकी द्वारा दिये गए गयान के अधार पत्ति लोगों को पुलिस ने रिटेन किया जिन से पुस्तास तरी है पुस्तास की दोरां कुछ अहम खुलासा अहम फिलहाल लेकिन पुलिस इस मसले पर कुछ भी कहने से बच रही है इन तमाम चान काई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मत आपका चले बढ़ते हैं अगली बड़ी ख़वर की तरफ जो चत्रा से मिल रही है जहां बेलगाम ट्रक रोड के किनारे हुटल में जागुसा और इस दोरान हुटल मालिक सो रहते और एक कर्मचारी भी सो रहते जिनकी मौत हो गई है इस हाथसे के दोरान सिमर्या थान एलाके के सिक्री मोड के पास कि ये घटना है तो दो लोगों की मौत हो गई है इस हाथसे में सुरिकांत इस वक्त चत्रा से जुड़गे हमारे साथ फोन लाइन पर सुरिकांत इस मामले में अपडेट्स कहा है आपके पास कि मौत घटना सल पर हो गई इसके बाद सिमर्या थाना पर पोलीस मौके पर पहुंचके साथ को अपने करजें मिलेकर कुश्ट मौटम के लिए सदर अस्पदाल भेज़ दिये जी तो बेहदी दरनाख हादसा हुआ है एक होटल में अचानक एक ट्रॉक जागुसा और दो लोगों की मौत हो गई है इस तोरान पिलाल इंचानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सुरिकांत आपका अगली ख़ब शेक पूरा से जहां पुलिस ने शराब की कई भट्टियों को ध्वस्त किया है मुरारपुर गाओं के टाटी नदी के किनारे शराब की अव्यद भट्टियां चलाई जा रही थी जब पुलिस के टीम मौके पर पहुँची शाप इमारी के लिए तो दंग रह गई शराब की अंगेनत भट्टिया तालाप के किनारे बनी हुई मिली जमीन के अंदर शराब को छिपा कर रखा गया था लगबग चार डर्जन से जादा शराब की भट्टियों को पुलिस ने थ्वस्त किया है और हजारों लीटर महुआ शराब को बहा दिया गया चाप इमारी की भटक शराब माफिया को पहले ही लग गई थी जिसकी वज़ा से वो मौके से फरार हो गया पुलिस के पहुँशने से पहले ही कि माफिया फरार हुए तालाब और नदी के किनारे बड़े पैमारे पर अवैश शराब का कारुबार किये जाने से नदी का पानी भी दूशित हो गया है पिछले एक साल में यहाँ एक दरजन से जादा बार चापे मारी की गई लेकिन चापे मारी की अगले दिन शराब माफिया फिर से अपने धन्दे में जुट जाते है बेहदी चौकाने वाली बात है कि पहले चापे मारी होती है लेकिन क्या खौफ रह जाता है लोगों के मन में की धन्दा अगले दिन से शुरू भी हो जाता है नदी किनारे जब बिरहत पहिमाने पर दारू का रोबर हो इती तो तिंचादी परल्यम लोगा के धौस्त के से सब फिर आज भी हम लोग आए हैं करुशाव की संख्या में जवान दूर से देख लेता है इसलिए भाग जाता है चले बात करते रेल टिकेट के काले कारूबार के बारे में सीवान रेल वे स्टेशन के टिकेट काउंटर पर दलालू का बोल भाला है अगर आप यहां ततकाल टिकेट लेने के लिए लाइन में लगे हैं तो कंफर्म टिकेट शायद ही आपको मिल पाए क्योंकि आप से पहले दलाल काउंटर से कंफर्म टिकेट ले लेंगे और आपकी बारी आने तक कंफर्म टिकेट वेटिंग में तब्दील हो जाएगा खूफिया कैमरे से ली गई तस्वीर इस पूरे खेल को उजागर कर रही है जिसमें काउंटर के अंदर का सच साफ साफ देखा जा सकता है रिजर्वेशन काउंटर के अंदर एक शक्स मौजूद है आप तस्वीरों के जरी देख सकते हैं जो बुकिंग कलर के पीछे खड़ा है वो धीरे से एक परची बुकिंग कलर की तरफ बढ़ाता है और बुकिंग कलर बड़ी चालाकी से पुर्जा बिना हाथ में लिए ही पढ़ारा है जब की यह टिकेट दलालों के हाथ में चला जाता है और बाहर खड़े लोगों से बुकिंग कलर कहता है कि रिटिंग हो गया है इतना नहीं दलाल और बुकिंग कलर की मिली भगत से और खरास को टिकेट भी दे लिए independence और वही पैसे भी ले लिए जाते हैं। लोगों को खदेर देता हैं। लोगों को खदेर देता हैं। लोगों को खदेर देता हैं। तो आपने देखा कि कैसे कैमरे से ली गई सची तस्वीरों को रेल के कर्मचारी जुटला रहे। खर बढ़ते हैं। पहली नज़र में देख करके अंदाजा लगाया जा रहा है कि महिला की हत्या गर्दन दबा कर की गई। मुसफरपुर से इस वक्त बड़ी ख़वर मिल रहे जहां पुलिस को बड़ी काम्यावी हासिल हुई है। कई मामलों में इनकी तलाश थी पुलिस को एससपी रंजीत कुमार मिश्रा ने इस बात की पुष्टी की है। तो इस वक्त मुसफरपुर रुख कर लेते हैं जहां हमारे समवादाता अरुन श्रिवास्तब बन गया है फो लाइन पर अरुन क्या कुछ अपडेट से आपकी पास पुलिस को बड़ी काम्यावे मिली है। बड़ी काम्यावी है जो अपराद पर काबू पाने के लिए पुलिस की पहल बहुत बड़ी काम्यावी है। जो बिलकुल जिस तरह से मुसफ़र पुर में अपराद का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है। पुलिस के इस तरह के ऑपरेशन के बाद अपरादियों के मन में खौफ जरूर होगा पुलिस को रेकर। फिलाल इंचान कायरों के लिए बहुत बहुत शुक्त रहे हैं आपका। फिक व्यापारी को गोली मारी है बल्कि लूट की वारदात को भी अजान दिया है। अब डिट्स क्या हैं आपके पास? फिलाल इंचान कायरों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। पर जागे अगली खबा समस्तेपूर से है जहां समस्तेपूर के मुस्री घरारी थाना के गंगापूर के पास एनच 28 के किनारे एक डीजल भरे टैंकर में आग लग गई है। ये हाथसा सुबह करीब पाच बचे हुआ है, इस्थानी लोगों ने सडक से करीब 50 फिट दूर विस्पोर्ट की आवाज के साथ इस टैंकर से उट रही आग की लपटो को खुद देखा है। हाला कि इस हाथसे में किसी के नचानमाल के नुकसान होने की सूज़ना नहीं है, आशंका है कि टैंकर से डीजल की अवैद रूप से चोड़ी हो रही थी, इसी दौरान ये हाथसा हुआ है। अब शाज वगा यहां है तो देखे आग लगा हुए थी, किस चीज में आग लगा हुआ है। यह टैंकर है और काई ड्राम भी लगा ओगा है। लगां पचास वो ड्राम है। तुसमें क्या था टैंकर में क्या जल्डा था। अब क्या था सर रिवाद तो हमने बता पाएंगे यह टेंकर मतलब क्या डीजल पेट्रोल है या कुछ इस क्या है स्पीट वगर है क्या लग रहा है अपनों फार्ट भी के टीम के हैं अपनों जांच करने की बात पता चलिए संजीव आप से जाना चाहेंगे कि डीजल टैंकर में आखिर आग लगी कैसे इसके बाद वहां अपना अपनी का माहूल हो गया है लेकिन उस वारे में जब हमने थाना धख से बात करने की कुछिस करी तो उन्हें कुछी बताने से साफ इंकार कर दिया है लेकिन कहीं न कहीं यह अवैध से बताने को सोयाह माबला लग रही है जी संजीव एलार इंचायनकारों के लिए बहुत बहुत शुक्री आपका अगली ख़वर सीवान से मिल रहे हैं हत्यार के साथ चार चात्र गिरफतार हुए है दो देसी पिस्टल एक देसी कट्टा बरामद हुए इन चात्रों के पास से इसके साथ ही साथ 12 जंदा कार्टूस की भी बरामदगी हुई है अगर्थाना इलाके से इनकी गिरफतारी हुई है तो पेहरी संजीरा ख़बर है चार चात्रों की हत्यार के साथ गिरफतारी हुई है सीवान में और बटा दे आपको की गिरफतारी के बाद लगातार पोलिस इनकी पूछ टाच कर रही है बड़ी ख़uds मिले इस वक्ट सीवान से जहाँ हतियार के साथ 4 शात्रों की गिरफतारी हुई है गिरफतार शात्रों के पास से 2 देसी पिस्टल, 1 देसी कट्टा, इसके साथ ही 12 जंदा कार्टूस भी बजा गिरामत कि गये है और इन तीनों चात्रों के गिरफ्तारी हुई है नगर्थाना एलाके के एक वहले से गिरफ्तारी हुई है इनकी बड़ी ख़बर मिल रहे हैं इस वक्त सीवान से जहां चात्रों के पास से चार चात्रों के पास से कई हत्यार बरामद हुए हैं जिनकी गिरफ्तारी की है पुल आकाश के आप हमें सुन पा रहे हैं तो लगता है आकाश तक हमारी आवाज नहीं पहुंच रही है एक बार फिर से बता दे आपको कि सीवान में एक बड़ी कवर में लिए सीवान से जहां हतियार के साथ चार छात्रों की गिरफतारी हुई है पुलिस लगातार गिरफतार छात्रों से पूश्टाश कर रही है नगर्थाला इलाके से इन चारों छात्रों की गिरफतारी की गई है एक राहत भरी खबर दे दे आपको कि खगडिया में ट्रेनों की आवाज आई शुरू हो गई है इससे पहले आमरपाली एक्सप्रेस के पट्री से उतरने से ट्रेनों की आवाजाही रात एक बजे से ही बाधित थी घंटों मशकत के बाद रेल रूट में फिर से बदलाव किये गया फिर से चालू हो गया है पसराह रेल विस्टेशन के पास ये हाथसा हुआ था जिसमें आमरपाली एक्सप्रेस की साथ बोगया बेपट्री हो गई थी रेल रूट बाधित होने से कई ट्रेनों के रूट में बदलाव किया गया था और कई ट्रेनों को भांगलपूर रूट से रवाना किया गया था तो रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर है रेल पाई चालन फिर से सामाने हो गया है जो की रात एक बज़े से ट्रेनों की आवाजाही बादित थी वो सामानी रूप से शुरू हो गई